Travel with Sudha channel में आप लोगों का स्वागत है। Manali में आने वाले टूरिस्टों के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर निकल के आ रही है। जैसा कि मैं पिछले वीडियो में ही आप लोगों को बता दिया था कि रोहतांग पास अभी पार्शियली टूरिस्टों के लिए ओपन कर दिया गया है और रोहतांग पास के परमिट इशू होना भी शुरू हो गया है। तो अगर आपको जाननी है कि रोहतांग पास कहाँ तक ओपन हुआ है और रोहतांग पास के परमिट आपको कैसे निकालना है, तो आप ऊपर में आई बटन में क्लिक करके या डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक में क्लिक करके वीडियो में देख सकते हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में हम लोग Manali Leh Highway की current status के बारे में बात करेंगे, क्योंकि Manali Leh Highway भी आज से टूरिस्टों के लिए partially open कर दिया गया है। तो अगर आपको जानना है कि Manali Leh Highway अभी कहाँ तक टूरिस्टों के लिए ओपन किया गया है, Manali Leh Highway में विजिट करने की क्या रूल्स एंड रेगुलेशन है और Manali Leh Highway में कौन से व्हीकल्स अलाउड है, तो आप वीडियो के एंड तक बने रहे। और अगर आप चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो आइए जान लेते हैं कि Manali Leh Highway अभी कितने दूर तक टूरिस्टों के लिए ओपन किया गया है, यहाँ पे अभी व्हीकल्स एंट्री की क्या रूल्स एंड रेगुलेशन है और इस रोड में अभी किस तरीके की व्हीकल्स एंट्री ले सकते हैं। जैसा कि आप इस आर्टिकल में साफ देख पा रहे हैं कि Manali Leh Highway अभी दारचा के आगे तक सिर्फ लाइट व्हीकल्सों के लिए ओपन किया गया है। सोर्सेस के माने तो अभी दारचा के आगे सिंकुना रोड तक Manali Leh Highway टूरिस्टों के लिए ओपन किया गया है और इस रोड में अभी सिर्फ दोपहर के एक बजे तक ही लाइट व्हीकल्स को अलाउ किया जाएगा। लाइट व्हीकल्स में भी सिर्फ कार, जीप जैसे व्हीकल्सों की अलाउ रहेगी, बाइक जैसे व्हीकल्स अभी भी अलाउ नहीं है, ये बात ध्यान में रखें। और अभी परमिट की बात करें तो इस रोड में अभी एंट्री के लिए कोई भी परमिट की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी भी रोहतांग टोटली ओपन नहीं हुआ है। रोहतांग जब टोटली ओपन हो जाएगा तब आप लोगों को लेह लद्दाख जाने के लिए बियॉन्ड रोहतांग पास परमिट की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन अभी आप इस रोड से लेह लद्दाख तक नहीं जा सकते हैं। अभी सिर्फ आप लोग इस रोड से सिंकुना रोड तक जा सकते हैं, तो इसके लिए अभी कोई परमिट की भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको एक बजे के अंदर ही इस रोड में एंट्री लेना होगा, उसके बाद आप इस रोड में नहीं रह सकते हैं। उम्मीद है हमारी वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल में एंड तक बने रहने के लिए धन्यवाद।